नमस्तार में और शुक्ला स्वागत करते हूं आपका नुम्तान निश्पंटी कोर पर आए नगर दाजे आज की प्रवुक्त क्यों पर आज देहरा दुन धरामपुर में एक मामला संग्यान में आया जिसमें दिली पाल नामक बेटी नियाज नामक बेटी की यहाँ पर करते हनोकरी जिसको मार्च से लेकर अभी तक को कोई भी बेतन नहीं दिया गया बेतन मांगने पर नियाज नामक बेटी उसके साथ मार पिट वा भाद्र बेवार करता रहता है आज हिंदूर अच्छा की डल टीम द्वारा पेडित को इशाब दिलाने के लिए थाना नेरु कलोन में पूरी टीम उपस्तित हुई है जिससे पेडित पाच को जब हमने सुना तो उसमें बताया कि नियाज नामक बेक्ती से जब बीवे पैसा मांगता है तो वह उसको साथ गाली गोलोज और मार पिट करता है आज पेडित बेक्ती ने परशान होका रथाना नेरु कलोनी वा अज यहां पर एक हजीव मामला सामने आया है कि एक दुकानदार जिनके यहां पर काम करने वालों को उन्होंने बंदक बनाया हुआ था तो यह मामला भी हिंदू रक्षदल की टीम के दौरा देहरा दून नेरु कलोनी थाने में पहुँचा है आई यह हम प्रिप्रित से ज मुझे आने नहीं दे रहा थे तो मुझे आने नहीं दे रहा थे तो मुझे पैसा दे दो मैं जा रहा हूं घर बारा माज को आये थे तो पैसा नहीं दे रहा थे कि नहीं जाने दूंगा तुम यहीं पे रहा हूं तो मैं जब जब जटती ज़रा उठाया चलने लगा तो आप क्या चाहते हैं आप इसके उपर पुलिस कारवाई चाहते हैं? मैं चाहते हैं कि मेरा पैसा दे और घर चलागाँ. आप आप के भाईवंद अगर और भी कोई इनके साथे काम करने हो सकता है गर को उनके साथ इस तरह के बदुटा है, या आपके मुन में अभी क्या है सिर्फ तुछ रहा हूं कि मेरा पैसा दे दे मैं चला जाओं भाइसाब बस आप यहां पर काम करने हैं यह नहीं है तो बोला है दे रहा है किसी के पार नहीं जाने दूँगा तुछे किस तरह की दमके मिली हैं आपको बहुत दमकी दर है तर्मार में कि लब्वेल्ट निकारी तुरूंद लावान मानने शुरू कर दिये कि कोई आप हो सब्सक्राइब नहीं बचा पाएगा दर्वाजा तुरूंद बन कर दिये सुबा देखे इस तरह की घटनाई बहुत ही नि जनता के बीच में जाते हैं उनकी परेशानियों को सुनते हैं और जो भी जिस तरह की उनको हेल्प की जरुवत होती है वो भी दिन रात एक करके उनको हेल्प दिलाते हैं लेकिन मैं सहिंदुस्तान निश 24 भी सरकार और पूलिस प्रिसाशन से अपिल करता है इस तरह के लो आज आज आप नहरो कलुनी थाने में पहुंचे हैं अज क्या गटना हुई आपको क्यों यहां पर आना पड़ा देखिए सुबह तक्रियवन नो बज़े के आसपास मेरे को जानकारी मिली मेरे बरिष्ट परदेश बादक्ष राजीब कनोजिया जी है आप देख सकते हैं नो ने मुझे जानकारी दी किसी तरीके से एक मुसल्मान ब्यक्ति दो हिंदू का सोशल कर रहा है दो लड़कों को उनसे जवरन यहां पे अपने पास रोक के कारे करा रहा है उनको घाओ जाने के नाम पर मारता है धंकी देता है तो मैंने अपनी टीम को अपने पर्देश अपनी टीम को गुरूप में मैसी डाला एला यू को इंफर्म किया उसके बाद में वहां स्वेम पहुंचा जब वहां पहुंचके मैंने देखा तो मेरे पर्देश बादक जी पहले खड़ हुए थे और भी टीम पहुंच चुकी थी कुछ लोग पीसे से आ रहे थे तो हम पहुंचे तो हमने बात की तो इसको बुलवाया फौन पर यह मौजूद नहीं था जो मुसलमान जो है यह मौजूद नहीं था वहां पर तब इस लड़के ने बताया कि इस तरीके से मेरे साथ ऐसे सोसल कर रहा है और उसको दंकी देता है कि मैं मुसलमान हूं में इसको गाउं जाने के लिए ना तो पैसे देता है ना गाउं जाने की से परिमीशन देता है तो इस तरीके से अगर चलता रहेगा यह हिंदू रक्षा दल कभी इन जिहादियों का कोई भी जुल्म किसी हिंदू पर ना होने देगा ना खुद बर्दास करेगा जैकारे बीर हिंदूस्तान न्यूस 24 से सतेन चोहन बिरोचीफ उतराकन देहरादू